आज बनाते हैं एक साथ तीन तीन मिक्सचर। मिक्सचर अक्सर हमें चाय के साथ में चाहिए रहते हैं। चाय के साथ खाइए या आप पोहे में डालिए या आप खिचड़ी में डालिए। ये मल्टीपर्पज़ मिक्सचर हम बना रहे हैं क्योंकि बाज़ार में मिलने वाले ना ऑयल के कारण healthy नहीं होता है, होते हैं तो हम घर पर ही बना रहे हैं। तो Pratibha's tasty kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो सबसे पहले हम बनाते हैं परमल मिक्सचर। मैंने यहाँ पर परमल लिए हैं लगभग ढाई सौ ग्राम और इनको मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया है। मैं पहले घी डालना भूल गई थी, इसलिए मैं अभी डाल रही हूँ। आप पहले ही घी डालिएगा और उसके बाद ही परमल डालिएगा और परमल डाल करके हम इनको धीमी आंच पर भूनेंगे। यूँ तो इन्हें भूनने की ज़रूरत नहीं रहती है, लेकिन क्या है कि थोड़ी सी भी यदि नमी होती है ना तो हम इनको अगर रोस्ट कर लेते हैं तो इनका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। इसके साथ ही मैंने इसमें रोस्ट की हुई मूंगफली डाली है। यदि आपके पास रोस्ट की हुई नहीं है तो आप तेल में पहले, घी या तेल में पहले आप मूंगफली को रोस्ट कीजिएगा, उसके बाद में आप परमल डालिएगा। परमल डालने के बाद में लगभग पाँच से दस मिनट तक आप धीमी आँच पर इसको रोस्ट कीजिए और इस तरह से हाथ से देखिए, यदि पूरी तरह से चूर चूर हो जा रहा है ना, इसका मतलब है कि हमारा जो परमल है वो रोस्ट हो गया। उसके बाद आप इसमें कोई सी भी नमकीन डाल दीजिए, प्लास्टिक नमकीन डालिए या बेसन की नमकीन डालिए, आलू की नमकीन जो आपको अच्छी लगती है। काली मिर्च डालिए, थोड़ा सा चाट मसाला डालिए और थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और उसके बाद में आप इसको अच्छे से चला दीजिए। चलाने के बाद में आप इसे एयर टाइट जार में भर कर रखिए और मन चाहे चाय के साथ खाइए या पोहे पर डालिए। सेकंड है हमारा तंदूरी मिक्सचर। ये बहुत tasty और बहुत अच्छा बनता है। इस तरह का जो रोस्ट किया हुआ पोहा बाज़ार में मिलता है ना रेडीमेड, वो पोहा मैंने यहाँ पर लिया है। पोहे को तीन से चार मिनट रोस्ट कीजिए, उसके बाद भुने चने डालिए और भुने ही मूंगफली के दाने डाल दीजिए और इसके बाद में इसको आप अच्छे से चलाइए। हालांकि सभी तीनों तीनों चीज़ें भुनी हुई हैं, लेकिन फिर भी हमें इनको रोस्ट करने से, क्योंकि इनमें जो नमी रहती है ना वो निकल जाती है। इसके साथ ही थोड़ा सा मिठास का टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पर डाला है इसमें किश किशमिश, जो हमारे घर में होती है नॉर्मल किशमिश है, आप उनको ले लीजिए। आप यदि स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही अब हम क्या करेंगे, हम एक बघार तैयार करेंगे। हमने लिया है एक पैन, पैन में डाला है तेल, एक टेबल स्पून तेल डाल करके आप इसमें राई के दाने डाल दिए, मीठा नीम डाला और हींग डाल दिया है। हींग वन फोर टी स्पून हींग डाल दी है और उसके बाद में इसको चलाइए और तंदूरी मसाला जो बाज़ार में मिलता है ना, आप उसे इसमें डाल दीजिए तीन टीस्पून भर करके। और इसके साथ ही कलर के लिए हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और इसको अच्छे से चलाइए। चलाने के बाद में जो हमारे रोस्ट किया हुआ पोहा है ना, उसमें आप इसको डाल दीजिए। बहुत tasty और बहुत अच्छा बनता है। आप इसमें फिर उसके बाद में आप इसमें डालिए काली मिर्च, थोड़ा सा काला नमक डालिए और इसको फिर अच्छे से चलाइए। चलाने के बाद में आप इसे भर कर रखिए, किसी भी एयर टाइट जार में भर करके रख दीजिए और जब आपका मन करता है ना तो आप चाय कॉफ़ी के साथ इसे खाइए। बहुत tasty बनता है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। और इसके बाद में जो पेपर पोहा आता है ना, उससे आज हम बनाएँगे पापड़ और पोहा मिक्सचर। पापड़ पोहा मिक्सचर बहुत tasty बनता है तो इसको भी हमें पाँच से दस मिनट तक, लगभग ढाई सौ ग्राम मैंने लिया है, पाँच से दस मिनट तक इसे आप गैस पर धीमी आंच पर अच्छे से रोस्ट कीजिए। जब ये अच्छा सा क्रिस्पी हो जाए, हाथ से छू करके देखिए, जब इस तरह से बिल्कुल से आप एकदम चूर चूर होने लग जाए ना, तो इसका मतलब है हमारा पोहा तैयार हो गया है। फिर हम इसमें डालेंगे घी। डालिए, घी डालने के बाद में आप इसमें बादाम डाल दीजिए। मैंने इसमें बादाम लिए हैं, थोड़ी सी चने की दाल ली है रोस्ट, और ये बिना रोस्ट किए हुए हमारे मूंगफली के दाने हैं, तो अब हम इनको डाल करके इसमें चलाएंगे। अगर आपके पास रोस्ट किए हुए हैं तो फिर बाद में डालिएगा। और इसके साथ ही हमने यहाँ पर डाल दिया इसमें थोड़ा सा राई, राई के दाने हमने डाल दिए हैं। राई डाल करके मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा सौंफ, आधा टीस्पून के आसपास हम इसमें सौंफ डालेंगे। सौंफ से ना इसका फ्लेवर दोस्तों बहुत अच्छा आता है। थोड़े से हमने डाले हैं काजू। इसमें से जो भी सामग्री आप स्किप करना चाहते हैं ना, आप आराम से स्किप कर सकते हैं, क्योंकि हर एक का टेस्ट अलग-अलग होता है। और इसके बाद में हमने खड़ी लाल, लाल मिर्च डाली है, तो उसके टुकड़े करके डालने हैं, और उसमें डाला है मैंने मीठा नीम। इसको अच्छे से चलाइए। चलाने के बाद में इसमें हमने डाल दिया हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालकर लाल मिर्च पाउडर डाला है। लाल मिर्च पाउडर के बाद फिर आप इसको अच्छे से चला दीजिए। इस तरह से ये धीरे-धीरे हमारे रोस्ट भी होते जा रहे हैं और, और हमारा काम भी होता जा रहा है। और इसके साथ ही इसमें डालिए आप दो टीस्पून चाट मसाला। चाट मसाला डाल करके आप इसको जो है हमारा जो पोहा हमने तैयार किया था ना, उसमें इसको मिक्स कर दीजिए इस तरह से अच्छे से। और अब हम सेकेंगे पापड़। तो पापड़ आप बोलेंगे कि भैया कैसे है ये, healthy कैसे है, इसे तो आप डीप फ्राई करोगे। जी नहीं, आज हम इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे। मैं आपको बहुत आसान सा तरीका बताऊंगी। पापड़ लीजिए, पापड़ लेने के बाद में उसमें ज़रा सा दो बूंद तेल डालिए और हाथ से इस तरह से दोनों तरफ आप उस तेल को अच्छे से लगा दीजिए कि पूरा पापड़ है ना चिकना हो जाए, बस सिर्फ चिकना भर हो जाए। और उसके बाद में माइक्रोवेव लीजिए। माइक्रोवेव में आप इसको एक मिनट पर केवल रखेंगे तो आपका पापड़ भुन करके हो जाएगा तैयार। बहुत अच्छा और tasty पापड़ भुनकर तैयार होता है। आप इसके मिक्सचर के साथ ही नहीं बल्कि आप खाना चाहें तो इसे जब भी आपका पापड़ खाने का मन हो, रोस्ट किया हुआ, तला हुआ, डीप फ्राई किया हुआ, तो आप इस तरह से पापड़ को भूनिएगा माइक्रोवेव में और फिर आप इसका टेस्ट कीजिएगा और फिर कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो ये देखिए हमने माइक्रोवेव में रख दिया है पापड़। दोस्तों हमें टी, चाय, कॉफ़ी इन सब के साथ में स्नैक्स की ज़रूरत होती है, पर अक्सर हम ये सोचते हैं कि अरे बहुत सारा तेल खा लिया, बहुत सारा ये खा लिया। तो हमें कोशिश ये करनी है कि हम अपने हेल्थ को बनाए रखने के लिए बाज़ार का तला भुना कम से कम खाएं। जो भी हो सकता है Easy और आसान तरीके से बना सकते हैं तो हमें घर पर ही बनाना चाहिए। घर पर बनाने से दो फ़ायदे होते हैं। एक तो हमारा जो बजट है, बजट फ्रेंडली तो होता ही होता है, साथ के साथ में क्या होता है कि हमारा हेल्दी भी हो जाता है, क्योंकि बाज़ार वाला जो तेल होता है ना, वो हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। हमें जितना हो सके घर पर बनाने की कोशिश करनी चाहिए और मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं आपको ऐसी रेसिपीज़ के आइडियाज़ दे पाऊँ जिन्हें घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर ये देखिए, हमने माइक्रोवेव में भुनकर मेरे तीनों पापड़ हो गए हैं तैयार। तीनों पापड़ को हमने इस तरह से लिया और ये देखिए, आप देख सकते हो कितने बढ़िया से भुने हैं। आप एक बार ज़रूर भुनिएगा। और इसके बाद में तीनों पापड़ को हमने अच्छा सा चूर चूर कर लिया। चूर चूर करने के बाद में इसे आप पोहे में मिला दीजिए, एकदम अमेजिंग टेस्ट आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये पापड़ पोहा। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत कीजिएगा। Thank you.